महाराष्ट के पुरु मुख्यमंत्री और बिहार भाजपा के परभारी देवेंदर फंडविज ने पूर्णिया के सनगंज के भाजपा कार्यकरताओं के साथ सभी परत्यासियों के उमिद्वारों को लेकर विस्तार पूर्वक पूर्णिया में चर्चाय की इस मौके पर देवेंदर फंडविज ने पतरकारों से बात करते वे कहा कि एंडिये में सीट शेरिंग को लेकर कोई विवाद नहीं है उन्होंने सुसान्त की धरती से बिहार के बेटे के लिए न्याकी मांग की और महाराष्ट सरकार के कारिशली पर सवाल उठाया इस दर्मि पर देवेंदर फंडविज ने प्रधान मंत्री नरेंदर मोदी एवंगरी मंत्री अमीत साह की जमकर परसंसाभी की बिहार परवारी के पूरिया पहुचने पर यहां के कार्जकरताओं में काफी उत्साह देखा गया और कार्जकरताओं ने बड़े ही उत्साह के साथ पू तो कि भारत का जो आतागरिक है वो यह आता है कि यहां से गया हुआ युवा जिस प्रकार से उसने वहां पर अटनी पैठ जबाई जिस प्रकार से लोगों के मने में उसने अपर घर बसाया तो लोग यह मांते हैं कि उनकी जो वर्प हुई है और वर्प के बाद जो शनका और संशन तयार हुआ है किसी भी तहिमिये से सच बहार आना चाहिए शिर्वात में बाराच्पुलिस इसकी जाज पर रहे थी वोगर सःदिशाम है तो शायद सुप्रीम पर को इसमें पहल करके जाज को CBI के पास है, NCP के पास है, और MED के पास है, एक सही दिशाओं है, वो जारे ऐसा दिकार, सज बहार आएगा, और हवारा मतला यह है, कि जब तक सुशान से और इनको जैजे लिलता, जब तक उनकी बहुत का फ्रज बहार में आता, तक भारते ज़ता पार्टी और भार इस नहीं कहétais है, यह सब्धार है, कर दिखें की बाचीन चल रही है, कुछित समय पर आपको नदा दिया जाएगा, बहे संभाध के साथ, सिंसे भी को साथ में। बहुत कैसे होगी, सिंस खेंगतान रहती है, कि कम रूदा डय पोशनी, रहे है। लेकिन में आपको वापिस बजाता हो कोई खटास नहीं आएगी विल्कुल सभी का समाधान करकर हुए हम लोग सीटों का बढ़वाना कर पाएगे और एटी ऐसे वह बहार नहीं जाएगा बहार से को एटी में आ सकता है पर यहां से बात पर लिए जाएगा किसी को बहार नहीं निकला जाएगा